नागपुर में कोविड संक्रमण के चलते लंबे लॉकडाउन के बाद अब हालात सामान्य हो रहे थे। टीकाकरण अभियान से संक्रमण पर काबू पाया जा रहा था, परंतु कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने फिर से लोगों की चिंता बढ़ा दी है। भारत में भी पुणे, मुंबई के बाद आज नागपुर में ओमिक्रॉन का मरीज मिला है। जी हां, इसके कारण दहशत का माहौल हो गया है, जिसके बाद नागपुर स्वास्थ्य विभाग चौकन्ना हो गया है।
कोविड की पहली लहर में सबसे अधिक मरीज सितंबर 2020 में मिले थे। इसके चार महीने बाद फरवरी 2021 में एक बार फिर से मरीज संख्या बढ़ने लगी। दूसरी लहर के दौरान भी अप्रैल माह में मरीज संख्या एक लाख इक्यासी हजार सात सौ उनपचास तक पहुंच गई थी। वहीं 2290 मरीजों की जान गई थी। सरकारी और निजी अस्पतालों में मरीजों को बेड तक नहीं मिल रहे थे। अस्पतालों में ऑक्सीजन और दवाइयों की कमी से लोगों में भय का माहौल था, परंतु मई से मरीज संख्या कम होने पर लोगों ने राहत की सांस ली। जुलाई से रोगी संख्या सामान्य होती गई। अब नए वेरिएंट के फैलाव को देखते हुए एक बार फिर स्वास्थ्य मशीनरी काम पर लग गई है। नागपुर में पाया गया ओमिक्रॉन का मरीज पश्चिम अफ्रीका से आया हुआ है, जो शहरवासियों के लिए चिंता की बात है। वहीं मेडिकल मेयो एम्स प्रशासन में करीब 1300 बेड की व्यवस्था की गई है, जबकि हालात को देखते हुए प्रशासन की ये पूर्व तैयारी है। नागरिकों से भी अपील है कि वो कोरोना के नियमों का पालन करें।